हेलो बच्चा लोग, कैसे हो सारे के सारे? तो बच्चों आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे किस तरीके से Biology में हम 100 आउट ऑफ 100 Score कर सकते हैं, राइट। तो पहले एक बात को समझते हैं, ये उन लोगों के लिए जिन्होंने शायद इस बारी मार्क्स अच्छे Score नहीं करे हो या 11th में मार्क्स अच्छे ना आए हो, बट किस तरीके से हम अच्छे मार्क्स Score कर सकते हैं उसके लिए एक छोटी सी बात, क्या you should never regret anything in life. Yes, हमेशा हमारे साथ कुछ भी होता है ना, हमेशा हमें क्या सोचना चाहिए लाइफ में, जो होता है अच्छे के लिए होता है। ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं? भले ही आपके साथ अच्छा हुआ है तो आप बोलोगे यार वंडरफुल, भले ही आपके साथ अच्छा हुआ है तो आप क्या बोलोगे वंडरफुल, मेरे लिए तो बहुत अच्छा हुआ है। बट अगर बच्चों गलत भी हुआ है, मार्क्स अच्छे नहीं आए हैं, बहुत बेइज्जती हुई है, शर्मा जी के साथ कंपैरिजन कर दिया, वर्मा जी के बच्चे के साथ कंपैरिजन कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है यार, एक एक्सपीरियंस तो मिला। क्या एक्सपीरियंस मिला? एक्सपीरियंस में हमने ये जाना कि हमने क्या-क्या गलतियां करी हैं और उन गलतियों को अगर हम सुधार करेंगे तो जरूर अच्छा होगा। तो कुछ भी हो लाइफ में कभी रिग्रेट मत करना, कुछ ना कुछ जरूर सीखोगे उस चीज से। इस बात को हमेशा याद रखना। अगर सक्सेस मिलती है तो वंडरफुल, बहुत बढ़िया, लेकिन अगर हार होती है तो उससे भी हमको सीखते हैं, क्या एक्सपीरियंस मिलता है कि अगली बार कौन सी गलती नहीं करनी, राइट। इसी को लेकर शुरू करते हैं हम अपनी स्ट्रेटेजी को। तो सबसे पहले मैंने मेंशन करा है बच्चों स्टडी सोर्स। अब स्टडी सोर्स का मतलब क्या है? स्टडी सोर्स का मतलब है कि आपको पढ़ना कहां से है। तो Biology की बात करें तो Biology का जो ग्रंथ है ना जिससे आपको पढ़ना है वो है बच्चा आपकी, वो है बच्चा आपकी NCERT. तो बच्चा आपको NCERT से पढ़ना है। यस, सबसे पहली चीज NCERT से पढ़ना है। ठीक है सर, मान ली बात, कैसे पढ़ना है? बच्चों आपने नोटिस करा होगा, चाहे नीट के एग्जाम की बात करें या नॉर्मल एग्जामिनेशन की बात करें, Biology में लाइन से क्वेश्चंस आते हैं, मतलब एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है। तो लाइन टू लाइन रीडिंग करनी है आपको। क्या करनी है आपको? लाइन टू लाइन रीडिंग करनी है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात। अब पता है होता क्या है, लाइन टू लाइन रीडिंग करने बैठते हैं ना तो हम थॉरली रीड करते चले जाते हैं, ऐसे नहीं चलेगा, चल फ्रेगमेंटेशन करना पड़ेगा। कभी भी अगर हम Biology को पढ़ रहे हैं, हमें लाइन टू लाइन रीडिंग करनी पड़ रही है, द रीजन इज कुछ भी इंपॉर्टेंट है, कैसे कर सकते हैं उसको फ्रेगमेंटेशन करके। अगर हम उसको छोटे-छोटे पार्ट में तोड़ लेंगे और उन पार्ट्स को समझने की कोशिश करेंगे, मतलब पढ़ा उसको समझ रहे हैं साथ-साथ, उसको फिर से पढ़ा, रिवाइज करें, फिर से समझ रहे हैं, तब जाकर हमें वो चीज बहुत अच्छे से क्लियर होगी और हम समझ पाएंगे, राइट। पहली चीज, क्योंकि पता है कई सारे बच्चे होते हैं क्या, आपने NCERT पढ़नी शुरू करी, वो पर्टिकुलर कोई सप्लीमेंट बुक से पढ़ रहा है, दूसरा दोस्त कुछ और बुक से पढ़ रहा है, अरे यार मैं भी पढ़ूंगा ये पढ़ूंगा, इस चक्कर में ना तो आपने NCERT पढ़ी ना वो बुक्स पढ़ी। नहीं, हिलो ही मत, NCERT पे फोकस करो सबसे बढ़िया, क्योंकि व्हाट सीबीएसई भी इसी बुक को पढ़ने को बोलता है। तो सबसे पहले NCERT पढ़नी है, लाइन टू लाइन रीडिंग करनी है एंड फ्रेगमेंटेशन करना है। फ्रेगमेंटेशन मतलब दो टॉपिक्स है फॉर एग्जांपल, तो पहले एक टॉपिक को पढ़ो, उसको अच्छे से दिमाग में क्या करो, फीड करवाओ। जब वो अच्छे से आ जाएगा तब दूसरे की तरफ आगे बढ़ो, सबसे जरूरी चीज, ठीक है। बट इसी के साथ साथ स्टडी सोर्स में एक आता है टीचर। बच्चों आपको जो भी टीचर अच्छा लगता है आप एक टीचर को फॉलो करो हमेशा। माना कि देखो एक सिंपल सी बात समझते हैं, सिलेबस की बात करें, हर सिलेबस आपको वही सिलेबस करवाएगा, बस एक टीचर की जो टीचिंग मेथोडोलॉजी होती है वो अलग होती है। एक टीचर एक तरीके से पढ़ा रहा है, दूसरा दूसरे तरीके से पढ़ाएगा, सिलेबस दोनों कवर करवाएंगे। तो ये बहुत जरूरी है कि आप एक पर्टिकुलर टीचर को, एक पर्टिकुलर टीचर को ही क्या करो, फॉलो करो और उसी की मेथोडोलॉजी को अच्छे से फॉलो करके अपने काम को कंप्लीट करो, जो भी टीचर आपको अच्छा लगता है। ये बहुत जरूरी है। वरना होता क्या है, एक ने पढ़ना शुरू करा, उसका दोस्त कह रहा है यार ये सर अच्छे से पढ़ाते, ये मैम अच्छे से पढ़ाते, उसने उनका पढ़ना शुरू कर दिया, फिर अगेन तीसरे पे। तो बार बार होता क्या है, इससे आप एक जगह नहीं टिकते, अब तीन चार जगह अटक जाते हो ना, आपको इधर का क्लियर रहता ना कुछ, सब कुछ बंटा धार। ये बहुत जरूरी है। तो NCERT के साथ साथ एक पर्टिकुलर टीचर को फॉलो करना भी जरूरी है, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। तो एक टीचर को फॉलो करो। स्टडी सोर्स में दोनों आ रहे हैं, NCERT तो आ ही रही है, साथ साथ एक पर्टिकुलर टीचर भी आ रहा है, जो भी आपको अच्छा लगता है उसको फॉलो करो, उसकी मेथोडोलॉजी को फॉलो करो और अच्छे से फिर पढ़ो, बहुत जरूरी है दोस्त ये, ठीक है। वो सुना होगा ना, दो नावों पे अगर क्या रखते हैं, पैर रखते हैं, तो फिर पानी में गिरता है इंसान, ना इधर का रहता है ना उधर का रहता है। ये बहुत जरूरी है दोनों चीजें। तो ये तो हो गई आपकी स्टडी सोर्स। NCERT पढ़नी है और किसी बुक के चक्कर में नहीं पढ़ना। NCERT इस तरीके से पढ़नी है कि भैया मुझे एक एक लाइन क्लियर है, मतलब एग्जामिनेशन में अगर क्वेश्चन आ रहा है तो आपको पता होना चाहिए कि यार ये पर्टिकुलर चैप्टर ये है और इस पर्टिकुलर चैप्टर में इस पेज पर मैंने ये चीज पढ़ी थी। इस तरीके की NCERT दिमाग में सेट करनी है, तभी जाकर कुछ होगा। समझ रहे हो? NCERT की लाइन टू लाइन रीडिंग करनी है, कैसे करनी है, फ्रेगमेंटेशन करके। और उसके बाद आपको इस तरीके से वो चीज आनी चाहिए कि भैया अगर क्वेश्चन आ रहा है तो आपके दिमाग में क्या चमकना चाहिए, ये इस पर्टिकुलर चैप्टर का इस पर्टिकुलर पेज नंबर पे मैंने पढ़ा था। तो इसे बोलते हैं कि इस तरीके की पढ़ाई, पहली चीज। दूसरा है प्रॉपर शेड्यूल, बहुत ज्यादा जरूरी है। प्रॉपर शेड्यूल में पता क्या आता है, प्रॉपर शेड्यूल में आता है डेली बेसिस स्टडी। पता है आपको भी पता होगा 21 दिन में एक हैबिट डेवलप होती है। तो अगर आप कोई भी चीज डेली बेसिस पे पढ़ रहे हो ना, आपका जो बॉडी है, आपका जो सिस्टम है, वो उस चीज से यूज टू हो जाएगा, तो आपके लिए वो चीज आसान हो जाएगी। एग्जाम से 10 दिन पहले अगर हम वो चीज पढ़ने बैठ रहे हैं ना, तो वो एकदम से नहीं डेवलप होती। अगर हम शुरू से हैबिट डेवलप कर ले कि ये पर्टिकुलर टाइम मैं डेली पढ़ूंगा, और वो पढ़ने का मतलब पता क्या होता है, अगर देखो मैं ये हमेशा से बोलता हूं, आप गिनती के दो घंटे पढ़ो, लेकिन वो दो घंटे ऐसे होने चाहिए कि आप खाली उस टाइम पर पढ़ रहे हो, किसी और चीज में अटके ना हो। ये बहुत जरूरी है। अगर आप दो घंटे पढ़ रहे हो तो उस टाइम पर आप दो घंटे पढ़ ही रहे हो, आपने वो उसका एक सेकंड भी किसी और चीज में नहीं लगाया हो, तो उसको बोलते हैं दो घंटे की वैल्यूएबल स्टडी। कई बच्चे बोलते हैं सर मैंने छह घंटे की पढ़ाई करी, ठीक है, उस छह घंटे की पढ़ाई में वैल्यूएबल कितनी थी? चार घंटे आप फोन चला रहे थे, दो घंटे प्रॉपर पढ़ाई हुई नहीं, उसमें भी क्या था सर, बीच में मेरा मन नहीं कर रहा था, मैं पानी पीने चला गया था, मेरा खाना खाने चला गया था। ऐसे नहीं होता। दो घंटे पढ़ो गिनती के, लेकिन ऐसे पढ़ो कि उस दो घंटे में एक सेकंड भी पढ़ाई से हटा ना हो, तो इसको बोलते हैं वैल्यूएबल पढ़ाई, राइट। तो डेली बेसिस का स्टडी का क्या फायदा है? डेली बेसिस पे हम यूज टू हो जाएंगे, हमारे माइंड में क्या रहेगा, एक क्लॉक सेट हो जाएगा, छह बज गए, ओहो पढ़ने का टाइम है, पढ़ूंगा मैं, आठ बजे तक पढ़ाई करी मैंने, फिर डिनर का टाइम है, डिनर कर लिया, फिर पढ़ूंगा मैं, एंड then मैं सो जाऊंगा। तो एक बॉल क्या हो जाएगा, क्लॉक क्रिएट हो जाएगी ताकि आप अच्छे से पढ़ सको। तो ये भी बहुत जरूरी है। और डेली बेसिस का क्यों करवा रहे हैं? क्योंकि अगर शुरुआत में ये आदत डाल ली तो पूरे साल ये आदत बनी रहेगी, और जब एक बार आदत अच्छे से बन चुकी है तो हमारी दिक्कत नहीं आएगी। जैसे कई बार क्या होता है, backlog क्रिएट हो गया या कुछ भी हो गया, ये बैकलॉग्स वगैरह कभी आएंगे ही नहीं। और इससे एक और फायदा भी आपका क्या, इन केस आपके यहाँ मतलब कोई भी फंक्शन वगैरह आपको इमीडिएटली जाना पड़ रहा है, तो उस डेली बेसिस से आपने इतना कवर कर रखा है कि जो बाकी चीज होंगी वो आप कम दिनों में आसानी से कवर कर लोगे। तो डेली बेसिस का स्टडी करना बच्चों बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है, राइट। तो प्रॉपर शेड्यूल बनाना चाहिए। और प्रॉपर शेड्यूल किस तरीके से बनाना चाहिए? Provide proper time to each subject. और पता है हमें अपना टाइम टेबल या शेड्यूल इस तरीके से प्लान करना चाहिए कि जिस सब्जेक्ट की जितनी डिमांड है हम उसको उतना टाइम दे सके। हर बच्चे को पता होता है मेरा कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रांग है कौन सा नहीं है। तो अगर कोई सब्जेक्ट आपका स्ट्रांग नहीं है उसको ज्यादा टाइम दो। यस, इनिशियली उसको ज्यादा टाइम दोगे तो कहीं ना कहीं वो इक्वलाइज हो जाएगा, और वो जो टॉपिक या सब्जेक्ट आपका अच्छा नहीं था वो at the end of the year अच्छा हो जाएगा। तो प्रॉपर टाइम देना बहुत ज्यादा जरूरी है। Even though I am a biology teacher, but मैं बच्चों को हमेशा बोलता हूं कि अगर फिजिक्स समझने में दिक्कत हो रही है तो उसके न्यूमेरिकल्स को ज्यादा टाइम दो। देखो Biology आपको अच्छा लगता है, आप अच्छा कर ही रहे हो, बट अगर फिजिक्स को भी वहां पर सही टाइम दोगे तो आपका फिजिक्स भी अच्छा हो जाएगा। ये नीट वाले बच्चों के लिए मैं बात बता रहा हूं, क्योंकि नीट वाले बच्चों को भी पता है बात कि फिजिक्स के बिना कुछ नहीं होना, रैंक फिजिक्स ही लेकर आता है। तो हर सब्जेक्ट को जितनी डिमांड वो करता है उतना अगर आप टाइम दोगे तो अच्छा रहेगा। और वो कैसे होगा यार, डेली बेसिस स्टडी से। ये थोड़ा ना साल का एक दिन में इकट्ठा कर लेंगे तो हम सारा कवर कर लेंगे। मैं कह रहा हूं आप दो घंटे, दो दिन को ले लो, अड़तालीस घंटे लगातार पढ़ लो, तब भी आप कवर कर पाओगे तरीके से? नहीं कर पाओगे भाई। ये जो ब्रेन है ना, ये मशीन है, मशीन को भी ठंडा करना पड़ता है। जिस तरीके से अगर किसी मशीन का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं उसमें से धुआं निकलने लग जाता है, ये भी गर्म हो जाता है, तो इसको भी ठंडा ठंडा कर करके पढ़ना पड़ता है। वो कब होगा? जब डेली बेसिस पे टाइम निकाल कर पढ़ोगे कि भाई ये मेरा टाइम है, और अपने अकॉर्डिंग प्लान करो। इसमें भी, इसमें ना किसी का फोर्स नहीं होना चाहिए। आप स्कूल से आ रहे हो, आपका मन कर रहा है सोने का, सो। मैं तो हमेशा बोलता हूँ बिंदास सो, खेलो भी भाई, दोनों चीजें जरूरी है।
एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी भी बहुत ज्यादा जरूरी होती है मेंटल डेवलपमेंट के लिए, लेकिन जो आपका टाइम है पढ़ने का उसको आपको यूटिलाइज करना है। मैंने बोला ना दो घंटे की पढ़ाई है तो भैया दो घंटे पढ़ाई होगी, एक सेकंड भी, एवरी बिट ऑफ इट मैं खराब नहीं करूंगा। इस तरीके का सेटअप चाहिए। नेक्स्ट है time management. Now what is time management, जो मैं बात कर रहा था सब्जेक्ट वाली बात। टाइम मैनेजमेंट का बच्चों सिंपल सा मतलब यहां पर यह है, जैसे एक बच्चा है, ठीक है, एक बच्चा है वो Biology को पढ़ रहा है। अब उसको डायग्राम्स की, उसको डायग्राम्स की बहुत अच्छी प्रैक्टिस है, उसको डायग्राम्स की बहुत अच्छी प्रैक्टिस है, तो डायग्राम्स में अगर थोड़ा सा लेस टाइम देगा चल जाएगा, लेकिन उसका जो थ्योरेटिकल एस्पेक्ट है, उसका जो थ्योरेटिकल एस्पेक्ट है वो थोड़ा सा वीक है। उसका जो थ्योरेटिकल एस्पेक्ट है बच्चा वो थोड़ा सा क्या है, वीक है, तो उसमें ज्यादा टाइम दे। पॉइंट समझ में आ रहा है आपको? भाई Biology में डायग्राम्स भी होते हैं, तो डायग्राम्स कैसे आएंगे हमें बच्चों? डायग्राम्स आते हैं प्रैक्टिस करने से, अभी वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो अगर एक बच्चा है उसका Biology में डायग्राम वाला पोर्शन बहुत अच्छा, मतलब उसको डायग्राम ग्रास्प करने की आसानी से हो जाती है, आदत है, तो वो उसमें कम टाइम दे, उसको थ्योरेटिकल पोर्शन में ज्यादा टाइम देना चाहिए। ये होता है टाइम मैनेजमेंट कि एक घंटे में से, एक घंटे में मैंने 20 मिनट डायग्राम की प्रैक्टिस करी, मैंने 40 मिनट थ्योरेटिकल टाइम दिया। सिमिलरली अगर एक बच्चा है उसका थ्योरेटिकल एस्पेक्ट अच्छा है तो वो डायग्राम में ज्यादा टाइम दे, और जिसका डायग्राम बहुत ही बेकार है उसको तो डायग्राम को अच्छे से प्रैक्टिस करना चाहिए। अब बात ये आती है इसमें डायग्राम किस तरीके से सॉर्ट आउट करा जाए। डायग्राम की सबसे बेस्ट तरीके की चीज होती है कि डायग्राम को भी आप फ्रेगमेंट कर दो। लाइक फॉर एग्जांपल आप अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में पढ़ रहे हो, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करें तो नोज हो गया, नेजल पैसेज हो गया, and then further pharynx area हो गया, तो इतने को रुक, यहीं पर रुक जाओ। अब इतने एरिया को पहले अच्छे से दिमाग में सेट करो और उसका एक डायग्राम क्रिएट करो। उसका क्या करो, एक डायग्राम क्रिएट करो इस तरीके से कि भाई इतना, अभी इतना ही समझूंगा, इसका एक अच्छे से फ्रेगमेंट कर लिया, हम नीचे का कुछ नहीं पढ़ रहे, इतने को अच्छे से फ्रेगमेंट कर लिया, अब इसको दिमाग में सेट कर रहे हैं यार क्या हो रहा है। तीन चार लेबलिंग होगी यहां तक, उन तीन चार लेबलिंग को सेट करो, इतना डायग्राम हो गया। अब आगे का सीखो, और जब ये दोनों फ्रेगमेंट्स तैयार हो जाए, दोनों फ्रेगमेंट्स को जोड़ दो, एक प्रॉपर डायग्राम बन जाएगा। तो जो डायग्राम आप इनिशियली पंद्रह मिनट में बना पा रहे थे और वो भी ढंग से नहीं बन रहा था, वो दो मिनट में बनेगा विद ऑल दी लेबलिंग्स। और याद एक बात चीज और याद रखना, Biology में जो लेबलिंग्स होती है ना, किस तरीके से करनी चाहिए, एक साइड पर करो, कोशिश करो कि एक साइड पर करो और इस तरीके से करो, लाइक लेबलिंग ए बी सी, इस तरीके से होनी चाहिए, नहीं ए बी सी ऐसे तो कभी भी करोगे तो कभी समझ में नहीं आएगा। बहुत जरूरी होता है, पता है कोई भी टीचर ये नहीं बोलता कि आप मेरे को थ्री डी डायग्राम्स बना के दो, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। डायग्राम्स आपके ऐसे होने चाहिए कि डायग्राम्स के सारे पार्ट लेबल्ड हो और डायग्राम ऐसा हो ठीक ठाक हो, मतलब डायग्राम ठीक ठाक होना चाहिए और सारे पार्ट उसके लेबल्ड होने चाहिए प्रॉपर इस तरीके से। ये मांगता कोई थ्री डी डायग्राम नहीं मांगता कभी भी। ये बच्चे सोचते हैं सर मेरा डायग्राम में टाइम खराब हो गया, मेरा पेपर खर्च छूट गया, नहीं, डायग्राम ठीक ठाक बनाओ कि वो चीज प्रॉपरली सी बनी हो और लेबलिंग अच्छे से कर दो, आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे, पूरे मार्क्स मिलेंगे। कोई थ्री डी डायग्राम आपसे नहीं बनाता। और जितनी डायग्राम की प्रैक्टिस करोगे उतना डायग्राम इंप्रूव होगा, ये बात रखना। और फ्रेगमेंट करके पढ़ो, Biology का बेस्ट पोर्शन, Biology की बेस्ट तैयारी होती है फ्रेगमेंट करके पढ़ना, राइट। यहां तक की बात क्लियर है। अब इसके बाद, अब इसके बाद एक चीज और बताऊंगा मैं इस स्टडी सोर्स में, वापस से स्टडी सोर्स में मैं एक चीज और बताना चाहूंगा आपको। क्या है वो चीज बच्चों? Biology को लोग सकते हैं क्रैमिंग सब्जेक्ट है, क्रैम कर लूंगा मैं, नहीं, यही गलती है। क्रैम नहीं करना है, कंसेप्ट्स बिल्ड करने हैं। Biology में जिसने कंसेप्ट्स बिल्ड कर लिया ना उसको सालों साल याद रहता है, क्योंकि कंसेप्ट्स दिमाग में सेट रहता है। क्रैम तो रट्टा मारा आज कल भूल गए। कंसेप्चुअलाइजेशन कैसे करेंगे? Biology का बेस्ट तरीका है वर्ड के मीनिंग को निकालना, वर्ड के मीनिंग को निकालना। अगर आपने Biology में वर्ड्स का मीनिंग निकाल लिया तो आपको काफी लंबे समय तक याद रहेगी चीज। Like for example I am talking about pulmonary, pulmonary is related with lungs, मतलब लंग्स के बारे में बात हो रही है। हेपेटिक, लिवर के बारे में बात हो रही है, रीनल, किडनी के बारे में बात हो रही है। तो वर्ड के मीनिंग बैठाने पड़ेंगे। एक होता है alimentary canal, human alimentary canal, canal means a tube, mouth से एनस तक एक ट्यूब होती है। एलिमेंट्री मतलब न्यूट्रिशन कैनाल, तो क्या मिलता है उससे? न्यूट्रिशन मिलता है। Biology में कंसेप्ट्स बिल्ड करने का सबसे बेस्ट तरीका है वर्ड का मीनिंग निकालना। जितने वर्ड के मीनिंग आपने ब्रेन में बना लिए आपको जिंदगी भर याद रहेगा, वरना क्या करते रहते हैं, न्यूमो न्यूमो न्यूमोकोकल, कोको, न्यूमोकोकल, थोरेक्स, याद ही करते रहोगे आप, वो होगा ही नहीं कभी के, क्योंकि आपने कंसेप्चुअलाइजेशन करा ही नहीं। तो ये बहुत जरूरी है। एंड then last में जो चीज आती है वो आती है रेगुलरिटी। Regular बेसिस पे, regular बेसिस पे मतलब regular बेसिस का मतलब पता है क्या है? मैं इसके लिए बच्चों को बोलता हूं अ वीकली शेड्यूल। मैं कभी ये नहीं बोलता कि पूरे साल भर के तैयारी कर लो, नहीं, वीकली शेड्यूल क्रिएट करनी चाहिए आपको। वीकली शेड्यूल का मतलब क्या है? इस पूरे हफ्ते में मैं Biology कितनी पढ़ूंगा, मैं फिजिक्स कितनी पढ़ूंगा, मैं केमिस्ट्री कितनी पढ़ूंगा, मैं मैथ्स कितनी पढ़ूंगा, कितना पोर्शन पढ़ूंगा, वो आपका एक वीकली शेड्यूल आपके पास रेडी रहना चाहिए। और इन केस, इन केस अगर एक backlog क्रिएट होता है, इन केस अगर आपका एक backlog क्रिएट होता है तो आपका जो नेक्स्ट वीक का शेड्यूल होगा, आपका जो नेक्स्ट वीक का शेड्यूल होगा आप उसमें इसको ऐड कर दोगे, ठीक है। तो अगर एक महीने में चार हफ्ते हैं, दो हफ्ते हमारी backlog क्रिएट भी हो रही है, तो जो बाकी दो हफ्ते हम उसमें को न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। तो जो डेली बेसिस का हम झंडा लेकर चले थे कि हमें फॉलो करना है, वो रेगुलरिटी हमारी मेंटेन रहेगी। ये मैं क्यों बता रहा हूं? क्योंकि बच्चे बोलते हैं सर रेगुलरिटी नहीं हो पाई। क्यों? क्योंकि सर स्कूल में प्रैक्टिकल फाइल बनानी थी, स्कूल का ये काम था, स्कूल का वो काम था। ये हर किसी के साथ होता है। उसका बेस्ट तरीका क्या है? वीकली शेड्यूल्स क्रिएट करना। इस वीक मेरा backlog क्रिएट हो गया, अब नेक्स्ट वीक का मैं शेड्यूल इस तरीके से प्लान करूंगा कि मेरा backlog भी उसमें कवर हो जाए।
ठीक है, एक महीने में चार हफ्ते, अगर दो हफ्ते backlog क्रिएट हो रहा है तो बाकी दो हफ्ते हम उसको अच्छे से क्या करेंगे, न्यूट्रलाइज कर देंगे। दोस्त इस बात को समझना पड़ेगा आपको, क्योंकि देखो एक सिंपल सी बात बताता हूं, लोग कहते हैं ना समय के साथ इंसान सफल हो जाता है, समय के साथ इंसान सफल हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं होता दोस्त। समय का जो अच्छे से इस्तेमाल करता है वो सफल होता है। समय के साथ इंसान सफल नहीं होता, जो समय का अच्छे से यूटिलाइज करेगा वो सफल होता है। इस बात को याद रख लेना, दिमाग में सेट कर लेना, ठीक है। तो वीकली शेड्यूल प्लान करो, एक महीने में चार वीक्स होते हैं, वीकली शेड्यूल प्लान करो, backlog कभी क्रिएट नहीं होगा। और रेगुलरिटी जो मेंटेन करता है ना वो एंड तक फायदे में रहता है। क्यों? याद कर लो, एक बच्चा है वो दो दिन में पूरा क्या कर रहा है, पूरा सिलेबस कवर कर रहा है। एक बच्चा जिसने दो महीने में कवर करा है, यार कितना भी बच्चा अच्छा हो जो दो दिन में कवर कर रहा हो, लेकिन जिस लेवल के कंसेप्ट्स दो महीने वाले के पास होंगे ना, उतने दो दिन वाले के पास नहीं होंगे। दो दिन वाला मार्क्स तो ले आएगा, कंसेप्चुअलाइजेशन में जीरो रह गया। अब अगर हम बात करें कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, उसमें तो कंसेप्चुअलाइजेशन चलता है दोस्त। कंसेप्ट जिसके अच्छे होंगे वही लंबी रेस का क्या बनेगा, लंबी रेस का घोड़ा बनेगा। याद रखना इस बात को। Biology के लिए सिंपल फैक्ट्स क्या है, एक पर्टिकुलर स्टडी सोर्स से पढ़ना, एक पर्टिकुलर टीचर को फॉलो करना, लाइन टू लाइन रीडिंग्स करना, फ्रेगमेंट्स करके डायग्राम की और थ्योरेटिकल पार्ट की प्रैक्टिस करना, और वर्ड्स के मीनिंग निकालना है, क्योंकि भैया ये रट्टाफिकेशन नहीं है, ये कंसेप्चुअलाइजेशन है। खुद की बॉडी के बारे में जान रहे हो, ये रट्टा नहीं है। अगर रट्टा मारोगे यहां पर किडनी यहां नहीं होती, किडनी पीछे होती है। क्यों प्रेजेंट होती है उसका भी रीजन है, तो समझना इस बात को। किडनी, राइट किडनी नीचे होती है, लेफ्ट किडनी ऊपर होती है, उसका रीजन है क्या? क्योंकि बड़ा सा लीवर बैठा है, कंसेप्चुअलाइजेशन है, समझे बात को। तो इस बात को अच्छे से फॉलो करना, जरूर फायदा मिलेगा, right. Thank you so much. अच्छे से इस चीज को फॉलो करना, और अगर अच्छा लगे, समझ में आए और लगे फायदा हो रहा है तो फीडबैक में जरूर बताना। चलो बाय बाय, थैंक यू।